Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना ब्लास्ट, 4482 मरीज मिले, 2 की मौत, एक्टिव केस 26,000 के पार। झारखंड में एक बार फिर कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें 4482 मरीज मिले हैं, जो रांची से 1537, पूर्वी सिंहभूम से 923, रामगढ़ से 232, बोकारो से 194, पश्चिमी सिंहभूम से 189, देवघर 173, दुमका 151, हजारीबाग 129, पलामू 109, धनबाद 104, गुमला 98, जामताड़ा 92, कोडरमा 89, सरायकेला 74, सिमडेगा 66, लोहरदगा 58, गढ़वा 57, चतरा 52, गोड्डा 46, लातेहार 36, खूंटी 25, साहिबगंज 23, पाकुड़ 15 और गिरिडीह से 10 मरीज मिले हैं। बता दें राज्य में 2 मरीज की मौत भी हुई है। वहीं एक्टिव केस की संख्या 26,022 हो गई है। झारखंड में झमाझम बारिश, येलो अलर्ट जारी। झारखंड की राजधानी रांची में बारिश शुरू हो गई है। बता दें सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए थे, वहीं दोपहर में अचानक रिमझिम बारिश शुरू हो गई। मौसम विभाग के अनुसार आज मंगलवार को रांची, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, पलामू, गढ़वा के कुछ भागों में मेघ गर्जन हो सकता है। वहीं इस दौरान वज्रपात की आशंका व्यक्त की गई है। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों की माने तो रांची समेत इन जिलों में बारिश की भी संभावना है। इस बाबत येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें झारखंड के कई जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। झारखंड में हर 10 बच्चे में 6 हो रहे संक्रमित। रांची शहर में ज्यादातर घरों में बच्चों की तबीयत बिगड़ी हुई है। बता दें अधिकतर बच्चों को बुखार, खांसी और सर्दी की शिकायत है, लेकिन यह घबराने की बात नहीं है। बता दें बच्चों को अस्पताल में भर्ती नहीं होना पड़ रहा है। हालात ऐसे हैं कि नवजात से लेकर हर आयु वर्ग के बच्चे बीमार पड़े हुए हैं। बता दें रिम्स की ओपीडी में हर रोज 50 से 60 बच्चे बीमार पहुंच रहे हैं। डॉक्टर प्रेम कुमार का कहना है कि पिछले 15 दिनों में सैकड़ों बच्चे अस्पताल पहुंचे और उनकी जांच की गई। जांच में स्पष्ट हुआ है कि हर 10 बच्चों में 6 संक्रमित निकल रहे हैं, लेकिन जो बच्चे संक्रमित हो रहे हैं वह घर में ही ठीक हो जा रहे हैं। होमगार्ड अभ्यर्थी सीएम हेमंत से मिलने जाएंगे रांची। होमगार्ड अभ्यर्थियों की मांगों पर 32 दिनों तक विचार नहीं करने पर अभ्यर्थियों की 20 सदस्यीय टीम कल पैदल मार्च करते हुए मुख्यमंत्री से मिलने रांची निकलने का घोषणा किया है। बता दें आंदोलन का नेतृत्वकर्ता गौतम कुमार ने कहा कि छात्र नेता उदय मेहता के साथ 20 सदस्यीय टीम मुख्यमंत्री से मिलने जाएंगे। होमगार्ड अभ्यर्थियों को रवाना करते समय जलसहिया संघ व स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता के साथ होमगार्ड अभ्यर्थी भी शामिल रहेंगे। बता दें रांची जाने के क्रम में रामगढ़ के नवनियुक्त होमगार्ड अभ्यर्थी संघ के समर्थन लिया जाएगा। उसके बाद रांची मुख्यमंत्री आवास के लिए प्रस्थान करेंगे। अगर मुख्यमंत्री वहां मिलकर होमगार्ड अभ्यर्थियों के समस्या का समाधान करे तो ठीक है, नहीं तो उनके आवास पर ही धरने पर बैठ जाने का निर्णय लिया गया है।
आरक्षण की मांग को लेकर सीएम हाउस घेराव मामले में सुदेश महतो को हाई कोर्ट से राहत। वर्ष 2021 में आरक्षण की मांग को लेकर सीएम हाउस घेराव के दौरान सरकारी कामकाज में बाधा डालने के आरोपी आजसू पार्टी के सुप्रीमो सुदेश महतो, रामचंद्र सहिया, चंद्र प्रकाश चौधरी और लंबोदर महतो को झारखंड हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिल गई है। बता दें, सोमवार को हाईकोर्ट के जस्टिस अनिल कुमार चौधरी की अदालत ने प्रार्थी की ओर से दायर अग्रिम जमानत याचिका पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की। सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने याचिका स्वीकार कर लिया, साथ ही उन्हें सशर्त अग्रिम जमानत की सुविधा प्रदान की। रांची के रिम्स में ओपीडी चलेगी या नहीं, रिम्स प्रबंधन लेगा फैसला। झारखंड की राजधानी रांची के रिम्स में लगातार डॉक्टर और कर्मचारियों में संक्रमण की पुष्टि हो रही है। संक्रमितों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि आधा मैन पावर से ओपीडी और भर्ती मरीजों की देखरेख हो रही है। बता दें, संक्रमितों की बढ़ती संख्या को देखते हुए रिम्स प्रबंधन अब ओपीडी को बंद करने पर विचार कर रहा है। सोमवार को रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने सभी विभागाध्यक्षों को पत्र लिखकर उनके यहां संक्रमित डॉक्टर और कर्मचारियों का ब्यौरा मांगा है। असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति के इंटरव्यू तारीख बदली। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा बैकलॉग के तहत विभिन्न विश्वविद्यालय में इतिहास के असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति के लिए सोमवार से कागजात की जांच का काम शुरू हो गया है। बता दें, नियुक्ति के लिए 11 जनवरी से इंटरव्यू शुरू होगा। इस बीच आवश्यक संख्या में विशेषज्ञ के नहीं मिलने के कारण 14 अभ्यर्थियों का इंटरव्यू अब 12 जनवरी को निर्धारित कर दिया गया है। इनका भी इंटरव्यू पहले 11 जनवरी को ही होना था। सोना सोबरन योजना के तहत झारखंड के 1.01 करोड़ के बीच बंटी धोती साड़ी। राज्य में सोना सोबरन योजना के तहत लाभुकों के बीच 1.01 करोड़ धोती साड़ी लुंगी का वितरण किया जा चुका है। बता दें, इस योजना के तहत गुलाबी व पीला कार्डधारियों के बीच 10-10 रुपए में साड़ी, धोती या लुंगी का वितरण किया जा रहा है। बता दें, राज्य के 57.11 लाख लाभुकों को इस योजना का लाभ दिया जाना है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 23 सितंबर 2021 को सोना सोबरन धोती साड़ी योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत राज्य में लाभुकों के बीच 1.15 करोड़ धोती साड़ी लुंगी वितरण का लक्ष्य तय किया गया है। योजना की शुरुआत होने के 3 माह के अंदर लगभग 88% लाभुकों को लाभ दिया जा चुका है। झारखंड में 9 लाख से ज्यादा बेरोजगार, 12वीं पास करने वाले ज्यादा। झारखंड के विभिन्न नियोजनालयों में 9,14,712 बेरोजगार निबंधित हैं। बता दें, इनमें 7,08,631 सक्रिय हैं, यानी इतने लोगों को अब भी रोजगार की तलाश है। शेष लोगों को कहीं न कहीं रोजगार मिल चुका है। बता दें, सक्रिय उम्मीदवारों में 4,81,501 पुरुष और 2,26,304 महिला हैं। निबंधन कराने वाले बेरोजगारों में नॉन मैट्रिक से लेकर डॉक्टरेट डिग्री तक वाले हैं। सबसे अधिक बेरोजगार 12वीं पास वाले हैं। बता दें, इनकी संख्या 2,26,597 है। वहीं दूसरे स्थान पर स्नातक पास 2,17,180 उम्मीदवार बेरोजगार हैं। वहीं 10वीं पास 1,58,030 उम्मीदवार हैं।
जबकि 42,334 पीजी डिग्रीधारी बेरोजगार हैं। रांची के सीएम हाउस में 3 दिनों में 30 लोग संक्रमित। पिछले 3 दिनों में सीएम आवास में करीब 30 लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। बता दें इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन व दोनों बच्चे भी संक्रमित हो चुके हैं। हालांकि मुख्यमंत्री की रिपोर्ट निगेटिव आई है, फिर भी एहतियातन सीएम आवास को आगंतुकों के लिए पूरी तरह प्रतिबंधित कर दिया गया है। बता दें किसी भी बाहरी व्यक्ति के आवास में आने पर रोक लगा दी गई है। मुख्यमंत्री भी एहतियातन लोगों से नहीं मिल रहे हैं। झारखंड के शिक्षक कोरोना मरीजों तक मेडिकल किट पहुंचाएंगे। राजधानी में कोरोना संक्रमण की रफ्तार काफी तेज है। बता दें यहां पिछले एक हफ्ते से रोजाना 1000 से ज्यादा नए संक्रमित मिल रहे हैं। राहत की बात यह है कि इनमें ज्यादातर संक्रमित होम आइसोलेशन में और घर पर ही अपना इलाज करा रहे हैं। बता दें जिला प्रशासन ने इन संक्रमितों के घरों तक मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट पहुंचाने की योजना बनाई है। संक्रमितों के घरों तक किट पहुंचाने के लिए शिक्षकों की मदद ली जाएगी। इसके लिए पूरे जिले में 222 शिक्षकों को प्रतिनियुक्त किया गया है। बता दें जिला प्रशासन की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार होम आइसोलेशन संक्रमितों के लिए 10,000 से ज्यादा मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट तैयार किए गए हैं। गैंगस्टर सुजीत के नाम पर रंगदारी मांगने वाले 4 गिरफ्तार। रांची जेल में बंद गैंगस्टर सुजीत सिन्हा व अमन साहू के नाम पर रांची के बिल्डरों, जमीन कारोबारियों, ठेकेदारों व डॉक्टरों सहित अन्य से 50 लाख से 1 करोड़ रुपए तक के रंगदारी मांगने में शामिल 4 अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें गिरफ्तार अपराधियों में पलामू निवासी सूरज कुमार सिंह, बेड़ो निवासी प्रभाकर, पलामू के पाटन थाना क्षेत्र के नवाडीह निवासी मनीष कुमार राम उर्फ मयंक वर्मा और पूर्वी सिंहभूम के मानगो निवासी विकास राय शामिल हैं। गुमला में आज किसानों के बीच चलेगा हस्ताक्षर अभियान। झारखंड नवनिर्माण दल किसान मंच गुमला द्वारा राज्यव्यापी कार्यक्रम के तहत किसानों के बीच गांव-गांव में चलाए जाने वाले हस्ताक्षर अभियान की शुरुआत आज 11 जनवरी से होगी। बता दें जानकारी जिला प्रभारी शंकर उरांव ने देते हुए बताया कि धान खरीद पर 20 रुपये 50 पैसा न्यूनतम समर्थन मूल्य सरकार के द्वारा निर्धारित की गई है, जिसका लाभ किसानों को कैश भुगतान नहीं होने के कारण नहीं मिल पा रहा। किसान अपनी जरूरत के हिसाब से धान बेचते हैं। किसान खुले बाजार में 10 से 13 रुपए तक धान बेचने को मजबूर हैं। झारखंड सरकार द्वारा किसान क्रेडिट कार्ड में दिए गए लोन माफ करने की बात कह रही है, लेकिन अभी भी किसानों के पास लोन वसूली के लिए बैंक द्वारा नोटिस भेजा जा रहा है। पलामू में दरोगा लालजी यादव ने किया सुसाइड। झारखंड के पलामू जिले के नावा बाजार थाने में पूर्व थानेदार लालजी यादव ने खुदकुशी कर ली है। बता दें इन्हें कुछ दिनों पहले सस्पेंड कर दिया गया था। पलामू के एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने डीटीओ से दुर्व्यवहार करने के आरोप में लालजी यादव को निलंबित कर दिया था। बताया जा रहा है कि वे सोमवार की शाम को ही नवा बाजार थाना पहुंचे और सुसाइड कर लिया। इसके विरोध में ग्रामीणों ने आज नवा बाजार थाना के पास मेदिनीनगर औरंगाबाद मुख्य सड़क को जाम कर दिया है।
15 जनवरी को मनेगा इस बार मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व। मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व इस बार 15 जनवरी को मनाया जाएगा। इसे लेकर जिले भर में तैयारी की जा रही है। बता दें, ज्योतिष रामानंद तिवारी ने बताया कि बनारस पंचांग के अनुसार 14 को रात्रि 8:49 में सूर्य का मकर राशि में प्रवेश होगा। अतः अगले दिन यानी 15 जनवरी को सूर्योदय के पश्चात मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व मनाने का योग्य बनता है। इस दिन स्नान, ध्यान व दान पुण्य करने से अश्वमेघ यज्ञ के बराबर फल की प्राप्ति होती है। धन्यवाद। यदि आप बेरोजगार हैं और आप नौकरी या रोजगार की तलाश में हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या है। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.